गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे। मैं भी यहाँ पे बहुत खुश हूँ। तो जी अभी सुबह के बज रही है नौ और सोनू को छोड़ के आए स्कूल, तो हमारी दिन की शुरुआत तो हो चुकी है। और ये हमारा छोटू और दिन तो लेट उठता है, आज साथ साथ उठ गए और बाहर और मतलब थोड़ा सा धूप निकली है तो हल्की सी गर्मी सी लग रही है, तो मन कर रहा है जैकेट को थोड़ा उतार दूँ। अब मैं जा रही हूँ रसोई में। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे पास थोड़े दिनों की मलाई रखी हुई है, तो आज मैं सबसे पहले उस मलाई से घी निकालने की, घी निकाल के तैयार कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे एक परात ले लिया है, क्योंकि परात में घी को फेंटने में आसान रहती है। आप मतलब अगर निकाले ना इस तरीके से तो ये तरीका भी बहुत आसान है और निकल भी बहुत जल्दी जाती है। और इसमें कोई ट्रिक या फिर कोई भी तरीके का इस्तेमाल नहीं करेंगे बर्फ़ वगैरह का। आप देखें देखेंगे ये निकालना घी है ना जो बहुत ही आसान है। ना ही हमें बर्फ़ चाहिए, ना ही न, मतलब कुछ भी ट्रिक का इस्तेमाल नहीं करेंगे। नॉर्मल जैसे हम घरों में काम करते हैं ना, इतना सिंपल बताने वाली हूँ आपको ये घी निकालने के तरीका कि इसे तो मतलब कोई भी बना सकते हैं। तो अभी देख सकते हैं मेरे पास सात दिन का मलाई था, मैंने उसे निकाल लिया है परात में। अगर आपके पास ज़्यादा दिन का हो ना तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी आप जितना ज़्यादा बनाएंगे वो भी पता है आपको कि उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो जी मैंने यहाँ पे मलाई को निकाल लिया है। इस मलाई में कुछ भी इस्तेमाल नहीं करूँगी, बस मेरे पास एक घुटनी है जो मैं अभी पराठा वगैरह बनाने के लिए लेकर आई थी, उसी से मसलूंगी लगातार। और इसे ज़्यादा देर नहीं मसलना पड़ता है, ज़्यादा से ज़्यादा मैंने यहाँ पे दो मिनट तक इसे मसल लिया है और दो मिनट में मक्खन निकल के आ जाते हैं। यकीन मानिए, और इसमें कोई भी पानी वगैरह का इस्तेमाल नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें छाछ भी बहुत ही कम निकली है, तो मैंने उसे ठंडे पानी में रख दिया था, उसमें से मैंने थोड़ा सा मक्खन अलग कर दिया है, इसलिए क्योंकि बच्चों के लिए निकाल लिया है, इसलिए मैंने उसे ठंडे पानी में रखा था ताकि अभी पूरी तरह से सर्दी ना पड़ने की वजह से वो कई बार क्या अगर हम प्याले में रखेंगे या किसी भी बर्तन में रखें ना गल जाता है। लेकिन आप अगर मक्खन अलग ना करें ना तो उसे डायरेक्ट कढ़ाई में ही डाल दें, उससे आपको एक ही बर्तन होगा, कढ़ाई में घी निकल जाएगी, जिससे आपको आसानी रहेगी। मैंने इसलिए अलग किया था, जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि बच्चे के लिए थोड़ा सा मक्खन मतलब अलग करना था इसलिए। और आप देख सकते हैं बर्फ़ के ठंडे पानी में डालने से ना ये थोड़ा सा टाइट हो गई है। आप इसको चाहे आप दो घंटे तीन घंटे के लिए रख देंगे ना तो भी ये पिघलेगी नहीं, क्योंकि ये इतने अच्छी तरह से सेट हो गई है कि वो हल्की सी सर्दी पड़ने लगी ना इस वजह से। तो जी अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक मोटी तलाई की कढ़ाई। आप इसमें ना नॉन स्टिक का कढ़ाई इस्तेमाल ना ही करें, क्योंकि वो जो ब्लैक ब्लैक होती है ना वो कई बार उतर जाती है पॉलिश। तो कढ़ाई को मैंने वैसे गैस पर रख दिया था और गैस को मैंने फुल कर दिया है। तो जी देख सकते हैं जैसे मैंने मक्खन को डाला है वैसे वो पिघलना शुरू हो गए। वैसे आप चाहे तो इस मक्खन को भी मतलब स्टोर कर सकते हैं किसी भी डब्बा या टाइट जार जिसमें भी आप रखना पसंद करते हैं, तो फ्रिज में स्टोर करके आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं इसका थोड़ा सा मक्खन भी निकाल ली हूँ और थोड़ा सा घी भी निकालूंगी ताकि मक्खन भी काम में आ जाए और घी भी थोड़ा सा काम में आ जाए।
लेकिन मक्खन को डालने के बाद ना जैसे वो आधा पिघल जाए तो अगर पिघलने में टाइम लगे तो आप उसे थोड़ा सा लगातार चला दें तो उससे क्या होगा कि जो मेवा होती है ना वो चिपकने लग जाती है। अगर मीडियम गैस करेंगे फुल तो नीचे तले चिपकने लग जाता है। तो आप अगर थोड़ा मतलब चमचे से चला देंगे तो उससे वो चिपकेगी नहीं और जो जल्दी जल जाएगा ना, जो मावा जल जाता है तो वो जलेगी नहीं, वो धीरे धीरे पकती रहेगी। तो आप देख पा रहे होंगे हमारे जो आधा मक्खन है वो गल चुकी है और आधा अभी भी गलना बाकी है। तो मैंने इस टाइम गैस को मीडियम रखा है और ये आसानी से गल रहा है और 10 मिनट करीब लग गए हमें मीडियम गैस पर। तो आप देख सकते हैं 10 मिनट में ये पूरा पिघल चुका है अच्छी तरह और घी निकलना शुरू हो गई है। और इसमें जो मेवा है वो भी हल्का हल्का मतलब अलग हो गई है। अगर आप भी इस तरह से घी निकालें ना तो घबराइएगा नहीं, जिस टाइम ये झाग वगैरह आता है, झाग नॉर्मल है, दो मिनट में झाग क्या है, जैसे जैसे हमारे घी मतलब पकते जाएँगे ना, अलग होते जाएँगे मेवा से, वैसे हमारे जो ये झाग है वो भी कम होता जाएगी। और आप अगर इस तरह बिना मतलब कोई बर्फ़ या फिर किसी भी नमक वगैरह के इस्तेमाल से घी निकालें ना तो इस घी को आप पूजा में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन पूजा के लिए अगर कोई भी सामग्री आप बनाएं ना तो वो अपने हिसाब से ही बनाएं। तो आप देख सकते हैं हमारी घी निकल चुकी है। अब मैं गैस को ऑफ कर दूंगी और ठंडा होने पर घी को छान लूँगी। तो जी हमारा घी बिल्कुल ठंड हो चुकी है। अब मैं इसे पहले प्याले में निकाल रही हूँ क्योंकि इसे मैं घर में इस्तेमाल करने वाली हूँ, इस वजह से डब्बे में नहीं डालूंगी। आप किसी भी जार या डब्बा किसी में भी रखना चाहते हैं ना उसमें रख सकते हैं। चाहे तो घी है ये बाहर रखे या फ्रिज में, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बहुत लंबे समय तक चलता है और अपनी इच्छा अनुसार आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जी मैंने तो इसे निकाल लिया और ये जो मेवा है ना इसे भी फेंके नहीं, इसे आप पराठा में या फिर किसी भी रेसिपी में डालकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी सारी घी निकली है, लगभग तीन पाव के करीब है ये घी। तो मेरे लिए तो इतना काफ़ी है क्योंकि इस घी का इस्तेमाल मैं सिर्फ बच्चों की जो पराठे वगैरह होते हैं ना उसी में इस्तेमाल करती हूँ। बाकी तो मैं बाहर घर के लिए तो बाहर से मंगवा लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं घी का कलर, देसी घी का कलर और स्वाद और सुगंध बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको भी उम्मीद करती हूँ काफ़ी पसंद आएगा क्योंकि ये देसी। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी मंथली grocery, यानी जी महीने में मेरी कितना सामान लग जाता है। तो सामान लाने के बाद पहले तो मैंने उसे वैसे ही रख दिया था बोरी में से निकाल कर, उसके बाद में सारे सामानों को सेट कर दिया है। आप देख सकते हैं इनमें से कुछ सामान ऐसे हैं जो मेरे महीने भर का इस्तेमाल का है और कुछ सामान साल भर का स्टोर का है। ये बच्चों के लिए मैं लेके आई थी, दस दस रुपए का मिलता है। ये सौंफ की पुड़िया है। और यहाँ पे मैंने लिए चने की दाल, तो चने की दाल आधी किलो लाई हूँ। और ये है काली उड़द की दाल, ये भी आधी किलो ले आई हूँ। और ये मूंग की दाल, ये एक किलो लाई हूँ क्योंकि ये रोज़ ही मेरी खिचड़ी में इस्तेमाल होता है, तो इसलिए मुझे मूंग की दाल जो है सबसे ज़्यादा चाहिए होता है। और आधी किलो मैं यहाँ पे चने लेके आई हूँ।
और ये भी मतलब सर्दी है तो खाने का ही काम आएगा। साथ में मैं यहाँ पे मूंगफली लेके आई हूँ पावर। ये चटनी वगैरह में इस्तेमाल करने के लिए सर्दी आ गई तो हरे धनिया मिल जाते तो उसमें चटनी के लिए ज़रूरी है। और साथ में कुछ खड़े मसाला है, दो इलायची के पैकेट लेके आई हूँ जो मेरे महीने भर काम आ जाएगा। और और भी कुछ खड़े मसाला लाई हूँ यहाँ पे। एक बड़ी इलायची, ये भी मेरे महीने भर चलेगा। ये दो काली मिर्च लेके आई हूँ क्योंकि सर्दी में चाय बार बार पीते हैं और काली मिर्च चाय में डालते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साथ ही गला और जुकाम खांसी में काफ़ी फ़ायदेमंद है तो इसलिए मैं काली मिर्ची दो पैकेट लाई हूँ। और ये है मैगी मैजिक मसाला बोलते हैं ना जो सब्जी में या फिर मैगी में पास्ता वगैरह में काम आता है तो ये मैं तीन चार पाँच ले आई हूँ। ये दस रुपये के पैकेट में आता है और काली मिर्ची वगैरह भी दस दस रुपये के पाउच है। और यहाँ पे चना आधी किलो लेके आई हूँ। और चना दाल वगैरह, ये दाल मैं लाई हूँ अरहर का, ये भी कम लाई हूँ, ये पाव भर लाई हूँ क्योंकि दालें वगैरह मैं बहुत ही कम इस्तेमाल करती हूँ। और यहाँ पे सफ़ेद उड़द की दाल, तो ये दाल एक किलो है मेरे पास में, ये क्या मैं बड़ी बनाने के लिए मंगा ली हूँ तो इसलिए एक किलो मंगाई हूँ। बाकी दालें मैं बहुत ही कम इस्तेमाल करती हूँ और ये इस टाइम तो खास करके हरे सब्जी का सीज़न है तो मैं ज़्यादातर वो इस्तेमाल करती हूँ। और यहाँ पे लाई हूँ कुछ सर्दी का सामान जो कि इम्पोर्टेंट है, छुआरे छुआरे पावर लाई हूँ जो बच्चों के दूध वगैरह में देने का काम आता है, इससे शरीर गर्म रहती है और छुआरे का तासीर भी गर्म होती है तो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और गुड़ तो सर्दी के सीज़न में तो सौ परसेंट गुड़ चाहिए चाहिए। गुड़ एक किलो लाई हूँ, गुड़ तो सर्दियों में हर किसी को चाहिए होता है। चीनी भी एक किलो लाई हूँ, तो चीनी भी किसी भी रेसिपी में या फिर चाय वगैरह हमारे घर में कम ही पीते हैं तो उसके लिए भी एक किलो महीने में मेरा काफ़ी है। और गुड़ मेरा दो दो गुड़ एक किलो है लेकिन दो महीने चल जाएगा। और यहाँ पे लाई हूँ सूजी लक्ष्मी भोग का आधी किलो, ये बच्चों के लिए काम आता है और ये भी बच्चों का ही सामान है। ये गेहूं का दलिया है लक्ष्मी भोग का, तो ये भी मैं एक किलो लेके आई हूँ। और लक्ष्मी भोग का जो क्वांटिटी आती है ना, बहुत ही बढ़िया क्वांटिटी मतलब क्वालिटी आती है। इसके अंदर दाने बहुत ही मतलब अच्छी तरह से आता है, जितने बड़े साइज़ का मुझे चाहिए ना इसका दाना उतने साइज़ की है, तो मुझे मैं शुरू से ये इस्तेमाल करती हूँ और मुझे इसी का इसी ब्रांड का अच्छा लगता है, बेसन, सूजी और दलिया। और एक डब्बी में यहाँ पे हींग लाई हूँ, ये मेरा दो तीन महीने चल जाएगा। एक पार्ले जी का बिस्किट का पैकेट लाई हूँ, ये भी मेरा दो महीने चल जाएगा। और ये कैच का गरम मसाला, ये भी मेरा दो तीन महीने चल जाएगा। और साथ में यहाँ साथ में मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लाई हूँ, ये मेरा एक दिन ही काम आएगा। हाँ, किसी भी रेसिपी एक बनाऊँगी तो उसी में ख़त्म हो जाएगा। और ये है पाव भाजी मसाला, तो ये भी मेरे तीन चार महीने चलेगा क्यों रोज़ पाव भाजी बनता नहीं है। और ये चावल लाई हूँ बच्चों के लिए, तो ये चावल मेरे दो महीने चलेगा। मैं ये जो आप देख रहे हैं ना पाउच, ये एक किलो का पैकेट है, तो एक किलो चावल मेरी महीने भर चलते हैं क्योंकि इसमें से थोड़ा बहुत हम इस्तेमाल करते हैं पाव भर के करीब, और बच्चों के लिए तीन पाव लग जाता है महीने में।
तो ये बच्चों के इस्तेमाल के लिए वो हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। और इनमें से कुछ सामान ये देख सकते तेज़ पत्ता, ये आपको पता ही है कि एक एक पत्ते भी गिरे तो भी छः महीने चल जाएगा। और ये भी बच्चों के लिए क्या बोलते हैं इसको, फूले वगैरह या जो भी आप बोलते हैं ना, फूकनी हमारे यहाँ पे तो बोलते हैं हमारे घर में। तो ये लेके आई हूँ तो ये तो मतलब साल भर का सामान है कि ये रोज़ रोज़ कोई नहीं तल के खाता है। तो और वैसे भी मेरे बच्चों में ज़्यादा जुकाम खांसी है तो मैं इसका रोज़ इस्तेमाल नहीं करती हूँ। और पापड़ लेके आई हूँ ताकि खाने के बाद में थोड़ा सा बच्चों को दूँ तो उनका गला थोड़ा मतलब कहते हैं ना पापड़ खाने से गला तो जो लार होता है वो सूखा रहता है तो सोने से पहले उनको एक चौथाई पापड़ सेक के दे दूँ, इसलिए लेके आए हूँ। तो वो पापड़ मेरा छः महीने चल जाएँगे। और ये है ऑयल दो किलो दो किलो वैसे मुझे चाहिए नहीं, लेकिन दो किलो इसलिए लेके आई हूँ ताकि एक किलो तो ये सर्दी का सीज़न है, पकौड़ा वगैरह में ख़त्म हो जाते हैं। और दूसरा मतलब मेरे महीने में एक किलो तेल चाहिए, लेकिन मैं फिर भी दो किलो लेके आई हूँ। और ये जो चावल मैंने अभी दिखाई आपको, ये दो किलो चावल लेके आई हूँ, कच्चे चावल है, उसका मैं रेसिपी बनाती हूँ, जैसे कोई भी नाश्ता वगैरह हुआ वही इस्तेमाल करती हूँ, बाकी वो खाने का इस्तेमाल नहीं है। और ये है दस रुपये वाला सेवई के पैकेट, ये शायद सौ ग्राम आता है, ये भी मेरा महीने भर चलेगा। और यहाँ पे बीन्स बीन्स ही बोलते हैं ना इसको, हम तो बीन्स ही बोलते हैं, बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ आप क्या बोलते हैं। तो ये भी मेरा छः महीने से ज़्यादा चलेगा क्योंकि मैं कम इस्तेमाल करती हूँ। और पास्ता ये भी लगभग मेरा साल भर का सामान है, ये इतना ज़्यादा मैं इस्तेमाल नहीं करती हूँ, साल भर चलेगा। और ये जो पोहा है ये भी मेरा साल भर चलेगा, ये एक किलो पोहा है, तो पोहा भी मान लीजिए महीने में एक बार या दो बार ही बनता है। और ये ये जो आप देख रहे हैं ड्राई फ्रूट्स है, ये एक किलो है, तो ये भी मेरे साल भर का ही सामान है। ये मैंने ऑनलाइन मंगवाई थी, तो ये एक किलो है, तो इस वजह से इतना ज़्यादा कोई ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल नहीं करते, तो ये भी मेरा एक साल चलेगा। और ये जीरा है, जीरा का, जीरा भी एक किलो है, तो ये भी मेरा एक साल ही चलेगा। यहाँ पे मतलब जो सामान है ना, दो तीन आइटम। और ये मिली लाल मिर्ची है, ये तीखा कम वाली लाल मिर्ची है, ये बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, तो ये भी मेरा साल भर ही चलने वाला सामान है। तो ये है मेरे सामान जो कि कुछ है महीनों के लिए और कुछ सामान ऐसे हैं जो साल भर के लिए। और बाकी यहाँ पे मैं अभी आपको दिखाती हूँ कुछ सामान है। ये है हमारा गेहूँ, गेहूँ मैं लेके आई हूँ पाव भर। आप सोच रहे होंगे खाने में गेहूँ क्या काम आएगा, जिस साबुत गेहूँ है ना, ये कभी अपन कथा वगैरह सुनते हैं तो उस टाइम नहीं मिल पाता है, इसलिए। और अभी मैंने हाथ में राजमा ली हुई है, राजमा पाव भर लाई हूँ। और ये आजवाइन है, आजवाइन एक किलो लेकर आई हूँ कि सर्दी का सीज़न है तो आजवाइन के लड्डू वगैरह बनते हैं, तो इस वजह से आजवाइन भी चाहिए ज़्यादा। और बीच में मैंने ये देखिए घरी साबुन लेकर आई हूँ मैं दो, और घड़ी पाउच जो है ये दस रुपये वाला घड़ी पाउच है, तो ये भी मेरा दो महीने चल जाता है। और एक घड़ी साबुन मेरा दो महीने चल जाता है। तो जी ये है मेरा घड़ी साबुन की बात। और ये एक साबुन लेके आई हूँ जो जो कि मैं इस्तेमाल करूँगी तो ये एक महीना चल जाएगा। दो बीबेल लेके आई हूँ, तो एक साबुन मान लीजिए नहाने का भी मेरा एक महीने ही चलता है। और ये झलक लेके आई हूँ बर्तन मांजने का, ये भी मेरे उतना ही चलेगा, दो महीने चलेगा। और ये जो ओसवाल साबुन है कपड़े धोने वाला, मैं आज भी कपड़े धोने वाला जो साबुन है ना वो ओसवाल का इस्तेमाल करती हूँ, तो वो भी मेरा दो महीने आराम से चल जाता है बच्चों के कपड़े उपड़े लेके रोज़ के धोने के बाद भी। तो जी ये है मेरे कुछ सामान जो महीने भर चलेगा और थोड़ा साल भर के लिए है। तो आपको ये वीडियो को कैसे लगी, अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो जी मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।